दोस्तों, भारत में मिड साइज एसयूवीज की काफी ज्यादा बिक्री होती है और लगभग हर ऑटोमोबाइल कंपनियाँ इस सेगमेंट में एक से बढ़कर एक कारें लॉन्च करती है। मिड साइज SUV की बेस्ट सेलिंग कार रही है मारुति SUZUKI VITARA BREZZA और इसके बाद मारुति सुजुकी आने वाले समय में एक और शानदार SUV को लॉन्च करने वाली है। तो चलिए आज हम आपको मारुति सुजुकी विटारा के बारे में सारी डिटेल्स देते हैं, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Real Auto News को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए, साथ ही साथ बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा जिससे आप हमारी आगे आने वाली वीडियोस को मिस ना कर जाएं। Well, Maruti SUZUKI VITARA SUV को कंपनी के premium mid size SUV Maruti Suzuki S Cross का रिप्लेसमेंट माना जा रहा है। भारत के लिए खास तौर पर बनाई जा रही सी सेगमेंट की इस SUV को मारुति सुजुकी और टोयोटा का जॉइंट वेंचर मिलकर डेवलप कर रहा है। फिलहाल मार्केट में मारुति SUZUKI VITARA BREZZA की बात करें तो बम्पर बिक्री चल रही है उस कार की और उसी के चलते ये नई गाड़ी लॉन्च होने के लिए तैयार है। New generation Maruti Suzuki Vitara SUV के लुक और डिजाइन की बात करूं तो इसमें विटारा ब्रेजा, एस क्रॉस और टोयोटा अर्बन क्रूजर की झलक देखने को मिल सकती है। ये मौजूदा विटारा ब्रेजा से ज्यादा बड़ी SUV होगी और ये देखने में भी काफी ज्यादा अट्रैक्टिव होगी। इसके फीचर्स भी काफी ज्यादा लेटेस्ट रहेंगे। कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी के साथ ही नई एडवांस्ड सेफ्टी फीचर्स भी इसमें आपको देखने को मिल सकते हैं। फिलहाल इसके इंजन की बात करूं तो कंपनी इसे 1.5 लीटर के सीरीज पेट्रोल इंजन के साथ पेश कर सकती है। इसके फीचर्स की बात करूं तो इसमें लीडिंग सेफ्टी फीचर्स आपको मिलने वाले हैं। S R S airbags, electronic stability control और Suzuki's very own tech body design technology इसमें आपको मिलेगी। साथ ही साथ इसके अगर कलर ऑप्शंस की मैं बात करूं तो काफी ज्यादा बोल्ड, एलिगेंट और रग्ड डिजाइन इसमें आपको मिलने वाला है, जो कि इसके लुक को बहुत ही ज्यादा खास बनाता है। फ्रंट की बात करूं तो सुजुकी की बैजिंग इसमें आपको मिलेगी। साथ ही साथ इसका फ्रंट लुक काफी ज्यादा अट्रैक्टिव रखा गया है। इंजन और पार क्षमता की बात करूं तो 1.6 लीटर वीवीटी इंजन इसमें यूज किया गया है। ये गाड़ी मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही ऑप्शंस में आपको मिलने वाली है। 5.8 लीटर में ये 100 किलोमीटर तक की रेंज देती है मैनुअल कार इसकी, और अगर हम ऑटोमेटिक कार की बात करें तो 6 लीटर में 100 किलोमीटर तक की रेंज ये कार देने वाली है। साथ ही साथ इसमें आपको 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 speed automatic transmission with paddle shifters मिलने वाला है।
इसके अलावा सेवन इंच का multimedia touch screen with satellite navigation, reversing camera, Apple CarPlay और एंड्रॉयड ऑटो भी मिलेगा। 4.2 इंच का multi informational colour LCD display भी इसमें आपको देखने को मिलेगा। 17 इंच के अलॉय व्हील्स आपको मिलेंगे, साथ ही साथ day time running lights, front fog lights, rear privacy glass भी इसमें आपको मिलेंगे। कुल मिलाकर ये गाड़ी काफी ज्यादा फीचर लोडेड होने वाली है और साथ ही साथ कीमत भी इसकी बहुत कम रहने वाली है। कीमत इसकी शुरू होगी छह लाख रुपए से और बढ़ते हुए मॉडल के साथ ये आठ या नौ लाख रुपए तक जाएगी। इस SUV की मार्केट में Hyundai Creta, Kia Seltos, Mahindra XUV 700, Tata Harrier, Skoda Kushaq के साथ ही अपकमिंग फॉक्सवैगन टाइगून जैसी कारों से टक्कर रहेगी। तो आपको कैसी लग रही है ये कार, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। साथ ही साथ वीडियो अगर पसंद आया है तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।